हाथापाई चालू किया और मेरे दो तीन लोग और हैं, जैसे इसका कुर्ता भी फाड़ दिया और फिर वो काफ़ी मतलब कुछ हुआ वहाँ पे, गाली देने लगे, AIMIM को, को गाली देने लगे और सपा की सरकार आ रही है, हम सबकी औकात बता देंगे, इस तरह की बातें करने लगे।
नमस्कार, Inkhabar में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश में सातवें और अंतिम चरण का चुनाव चल रहा है। जिन चौवन सीटों पे मतदान हो रहा है सभी पूर्वांचल की सीटें हैं और उसमें जो AIMIM है उसकी भी भूमिका है, क्योंकि अखिलेश यादव के गढ़ यानी आजमगढ़ के मुबारकपुर से इन्होंने दो बार के विधायक रहे Shah Alam उर्फ गुड्डू जमाली को मैदान में उतारा है। ये वहाँ के सबसे अमीर प्रत्याशी भी हैं, दो बार विधायक रहे बसपा से, बसपा विधानमंडल दल के नेता रहे, लेकिन लास्ट में मायावती से खटकी तो तुरंत AIMIM chief Asaduddin Owaisi ने उनका हाथ थाम लिया और उन्हें बना दिया प्रत्याशी। इसी बीच वहां की राजनीति इसलिए गर्म हो गई है क्योंकि उन पे हो गया हमला। जरा ये वीडियो देखिए।
कल मेरे साथ एक घटना हुई है, उससे आपको अवगत कराना चाहता था। मेरी गाड़ी को दो तीन गाड़ियां फॉलो कर रही थी, वो शीशा ढाबे के पास से। जब गाड़ी मैंने रोकी तो एकाएक पाँच सात लोग मेरी गाड़ी के शीशे के पास आए, जिसमें वो आज़म थे और एक ज़फ़र नाम का लड़का था और दो तीन लोग और थे और कुछ लोग पगड़ी बांधे थे, मैं उनको पहचान नहीं सका, मगर वो शराब पिए हुए थे, यादव समाज के लगते थे मुझे। आदमी था, वो गाली देने लगा, एक प्रधान का नाम लेके वो गाली देने लगा प्रधान को, मगर हमसे वो बहुत मतलब वैसे बात कर रहा था। तो हमने कहा यार ये बताओ, तुमने हमें बोला हम रुक गए, तुम हमसे इस तरह से क्यों बात कर रहे हो? तुम कहाँ गए, तुमने क्या प्रचार किया, हमको कोई जानकारी नहीं, तुम हमसे इस तरह से क्यों बात कर रहे हो? और कुछ लोग चौराहे की तरफ से ललकारते हुए, शोर मचाते हुए, एक मुअज़्ज़म उर्फ मामा है, वो उधर से आगे बढ़े। तो हमको लगा कि ये क्या बात हो गई, हम गाड़ी छोड़ के उतर गए। हमने कहा भाई हमारे लोग हैं, उनकी हिफाजत करना मेरा फ़र्ज़ है, मैं उनको छोड़ के भाग तो नहीं सकता था। तो वो बिल्कुल आके उन्होंने मारपीट शुरू किया। हमारा गनर जो है जावेद और जो मेरा पीएसओ है चौहान, वीरेंद्र चौहान नाम है उसका, मेरे साथ रहते हैं चौबीस घंटे। और पुलिस ने मुझे एक और सिपाही दे रखा है इलेक्शन के मद्देनज़र। इन तीनों ने हमको घेर लिया कि इनको कुछ ना हो जाए, हमको भी धक्का मुक्की करने की उन लोगों ने कोशिश किया। उसके बाद इन लोगों ने मुझे ज़बरदस्ती, मेरे ही पीएसओ वगैरह ने कहा साहब आप अंदर बैठिए, अंदर बैठिए, अंदर बैठिए। उन्होंने ढकेल के मुझे गाड़ी में बैठा दिया।
उसके बाद मेरे साथ जैसे ये अब्दुल्ला रहता है, इसका भाई अली है, इन लोगों ने हाथापाई चालू किया और मेरे दो तीन लोग और हैं, जैसे इसका कुर्ता भी फाड़ दिया और फिर वो काफ़ी मतलब कुछ हुआ वहाँ पे, गाली देने लगे, AIMIM को, को गाली देने लगे और सपा की सरकार आ रही है, हम सबकी औकात बता देंगे, इस तरह की बातें करने लगे। तो अच्छा, मैं अब ज़्यादा कुछ समझ पाता करता, चूँकि एकाएक ये हुआ और हम लोगों के कोई आपराधिक मानसिकता का दिमाग भी नहीं है हमारा। मेरे गनर ने और मेरे ड्राइवर ने मेरी सुरक्षा को लेकर के उन्होंने गाड़ी तुरंत बढ़ा दी आगे, जबकि मैं उतरना चाहता था वहाँ पे। बार बार इनसे कह रहा था नहीं मुझे रोको, मुझे रोको, मेरे लोग फंसे हैं यहाँ पे, लेकिन मैं ये लोग माने नहीं और लाके गाड़ी सर से घर में घुसा दी। मैंने इंस्पेक्टर साहब को फ़ोन किया, चूँकि रात इतना ज़्यादा था, मुझे संकोच हुआ कि मैं कप्तान को फ़ोन करूँ, पता नहीं किस हालत में है। तो मैंने इंस्पेक्टर को फ़ोन किया, दो तीन बार फ़ोन किया, लेकिन उनका फ़ोन उठा नहीं। और उसके बाद जब मैं यहाँ आया तो मुझे कुछ समझ में नहीं आया कि ये क्या घटना हो गई। मैंने पूछा कि भाई ये क्या मामला क्या है, ये क्यों ये हुआ है इस तरह से मेरे साथ, चूँकि मैं इस ज़िले में रहता हूँ, बहुत चुनाव मैंने लड़े हैं, कभी ऐसी चीज़ सामने नहीं आई। हम लोग राजनीति ज़रूर करते हैं, मगर पर्सनल किसी से कोई एनिमिटी नहीं रहती, कोई दुश्मनी नहीं रहती। तो मुझे लोगों ने बताया, एक वीडियो दिखाया बाद में कि असल में मामला ये है, कुछ लोग यहाँ से मुस्लिम समाज के और यादव समाज के गए थे मुबारकपुर में प्रचार करने समाजवादी पार्टी का, और उन्होंने वहाँ जाके कुछ मुस्लिम समाज के लोग खड़े थे, आप जानते हैं वहाँ लोग दाढ़ी रखते हैं, टोपी लगाते हैं, तो उन्होंने कहा सबके सामने, पचासों लोग, सैकड़ों लोग थे, कि ये भाजपा को अगर वो सपा को वोट नहीं दोगे तो भाजपा आ जाएगी और ये जो दाढ़ी पकड़ के किसी की ऐसे करके बोले कि ये दाढ़ी कट जाएगी आपकी। इस बात के पे वहाँ के लोग थोड़ा नाराज़ हो गए, क्योंकि दाढ़ी थोड़ा एक धार्मिक सेंटिमेंट है लोगों का। कहने लगे आपने दाढ़ी कैसे पकड़ा, इतने में वहाँ कुछ भीड़ जमा हो गई। अच्छा, हम नहीं जानते वो कौन लोग हैं और ये कौन लोग थे। उसके बाद जब भीड़ इकट्ठा हो गई वहाँ पे, तो इन लोगों ने गलत काम किया था। तो वहाँ मुझे पता चला कि कोई अम्मार अदीबी साहब हैं सपा समाजवादी पार्टी के, उनके घर में घुस गए लोग।
इस हमले के बाद असदुद्दीन ओवैसी का कहना है कि ये हमला सपा ने बौखलाहट में अपने कार्यकर्ताओं से कराई है और जिस समय रात को डेढ़ बजे हमला हुआ वो जो हमलावर थे नशे के हालत में दिखाई दे रहे हैं और ये पुलिस से कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। अब इस पे पुलिस का क्या कहना है जरा वो भी सुनिए।
कल दिनांक पाँच तारीख को रात्रि में लगभग एक बज के बीस मिनट पर डायल 112 पर पुलिस को सूचना प्राप्त हुई। थाना कोतवाली अंतर्गत कोर्ट मोहल्ला में कुछ लोग चुनाव प्रचार को लेकर आपस में झगड़ा कर रहे हैं। इस सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची, तब तक ये लोग मौके से हट बढ़ गए थे। इसी प्रकरण के संबंध में विधानसभा मुबारकपुर के प्रत्याशी Shah Alam के द्वारा आज सुबह थाना कोतवाली पर एक तहरीर दी गई, जिसके आधार पर धारा एक सौ सैंतालीस, तीन सौ बावन I P C के अंतर्गत एफ I R आठ नामजद और तीस अज्ञात व्यक्तियों के विरुद्ध पंजीकृत की गई है। इस पूरे प्रकरण की जब जांच की गई तो एक वीडियो थाना कोतवाली अंतर्गत प्राप्त हुआ, जिसमें जो वादी मुकदमा है वो अपनी गाड़ियों के काफिले के साथ एक कोर्ट, एक मोहल्ले में जा रहे हैं। वहाँ कुछ लोगों के साथ कहासुनी उनकी हो रही है। उसके बाद वो गाड़ियाँ वहाँ से चली जाती हैं। और गहराई से जांच करने पर ज्ञात हुआ है थाना मुबारकपुर अंतर्गत कल रात्रि में ही ग्यारह बजे इनके समर्थकों और विपक्षियों के समर्थकों में आपस में कुछ कहासुनी हुई, जिसकी भी वीडियो वायरल हुई है। उस वीडियो से चार लोगों को ऑलरेडी चिन्हित कर लिया गया है। अमर अदीबी और मासूम अली दोनों थाना मुबारकपुर के रहने वाले हैं, ये एक पक्ष है। सुलेमान अंसारी और महमूद अख्तर अंसारी ये दूसरे पक्ष है, ये भी उस वीडियो से चिन्हित किए गए हैं।
जैसा कि आपने सुना, तो इस तरीके से अब असदुद्दीन Owaisi का कहना है कि समाजवादी पार्टी बौखलाहट की शिकार हो गई है, वो गोलियों और लाठियों से डरने वाले नहीं हैं। असदुद्दीन Owaisi ने आजमगढ़ पुलिस से इन समाज, इन असामाजिक तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है और कंप्लेंट दर्ज करा दी गई है। ये हमला जो हुआ वो आजमगढ़ शहर के मोहल्ला कोट चौराहा पे Shah Alam उर्फ गुड्डू जमाली साहब पे हुआ है और उसी को लेकर के असदुद्दीन Owaisi परेशान हैं। आपको बता दें कि 3 फरवरी को असदुद्दीन Owaisi के काफिले पर भी हमला हुआ था। वे मेरठ से जनसंपर्क करके दिल्ली लौट रहे थे, तभी छिजारसी टोल प्लाजा से गुजरते वक्त दो अज्ञात लोगों ने उनकी कार पे गोलियां चलाई थी। बाद में वो दोनों गिरफ्तार भी हो गए थे और उस समय भी काफ़ी हंगामा हुआ था। उन्होंने सुरक्षा लेने से इनकार कर दिया था और अब सातवें चरण के चुनाव से जस्ट पहले ये हमला हुआ है। सातवें चरण में 9 जिलों के चौवन विधानसभा सीटों पे मतदान हो रहा है, जिसमें कुल 613 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। तो इस तरीके से अब ये मामला गर्मा गया है। रहिए न बेखबर, देखते रहिए Inkhabar. Thank you.
Inkhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।